दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। सबसे पहले तो नए साल की आपको तहे दिल से शुभकामनाएं। अब चलते हैं टॉपिक की ओर। एक ऐसा सवाल है जो हमेशा मुझे पूछा जाता है, वो सवाल है किसी भी सर्किट में कोई भी capacitor अगर फट जाए, उसकी वैल्यू मिट जाए, तो उस पर हम किस वैल्यू का capacitor लगा सकते हैं। अब आप लोगों को एक चीज़ पता होनी चाहिए, किसी भी सर्किट में अगर कोई भी capacitor फट जाता है या फिर ख़राब हो जाता है तो वहाँ पर एक तो हम किसी भी दूसरे सर्किट को उठाकर उसकी वैल्यू का पता लगा सकते हैं, यानी कि ऐसा सर्किट कोई रिपेयर कर रहे हैं जिसके तरह एक और सर्किट हमारे पास पड़ा है तो उसकी हम यहाँ पर मैचिंग का कोई दूसरा capacitor लगा सकते हैं दूसरे सर्किट को देखकर, नंबर वन। नंबर टू, अगर आपके पास दूसरा सर्किट नहीं है तो आप कैसे पता करेंगे कि वहाँ पर किस वैल्यू का capacitor है। Capacitor में दो चीज़ें होती हैं, माइक्रोफैरेड और वोल्टेज। अगर आप अलग वोल्टेज का capacitor लगा लेते हैं, जैसे कि अगर आपके सर्किट में एग्जाम्पल के लिए 250 वोल्ट आ रही है और आपने लगा लिया 50 वोल्ट का capacitor, होगा क्या, capacitor फट जाएगा। Capacitor एक एक्यूरेट वोल्टेज के लिए बना हुआ होता है। हाँ, capacitor अपने से कम वोल्टेज को झेल लेता है लेकिन ज़्यादा वोल्टेज को नहीं झेल पाता। एक फिक्स उसमें लिखा रहता है 50 वोल्ट, 60 वोल्ट या फिर 100 वोल्ट, 250 वोल्ट, 500 वोल्ट, जितना उसमें लिखा रहता है उससे कम कम वोल्टेज उसको मिलनी चाहिए, तब जाके वो एक्यूरेट वहाँ पर चल पाएगा। माइक्रोफैरेड से कोई यहाँ पर वो नहीं होता। अगर आप गलत माइक्रोफैरेड का भी capacitor लगा देते हैं तो उतना कोई उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, फ़र्क पड़ता है तो सिर्फ वोल्टेज से। यही चीज़ आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। अब आपको डिटेल से मैंने बता दिया ये टॉपिक किस चीज़ पर है। अब चलिए अब बात करते हैं capacitor की। एग्जाम्पल के लिए मैं इस सर्किट को ले रहा हूँ, आप किसी भी सर्किट को ले लीजिए, बात सिर्फ एक ही की है। smps हो, भले ही मोबाइल चार्जर हो, भले ही वो कोई भी चीज़ें हों, वहाँ पर आप इस मेथड से आसानी से पता लगा सकते हैं। बशर्ते आपका सर्किट शॉर्ट नहीं होना चाहिए। शॉर्ट भी होगा तो उसकी भी वीडियो बना चुका हूँ, इस वीडियो में आपको वो भी सिखा दूंगा, ठीक है। अब बात करते हैं capacitor यहाँ पर शॉर्ट हो चुका है। सबसे पहले मैं इस capacitor की बात करूँगा, इस capacitor की बात करूँगा। अब सर्किट में capacitor कहाँ पर लगा है ये आपने सबसे पहले जानना होगा। देखिए ध्यान से देखिएगा, वीडियो स्किप करेंगे तो बाद में आपको समझ में नहीं आने वाला है, ये आप समझ लीजिए। अब देखिए capacitor कहाँ पर लगा है सबसे पहले वो देखना होगा। Capacitor या तो आपके इनपुट पे लगा होगा, यानी कि रेक्टिफायर के जस्ट बाद में। या सबसे पहले यहाँ पर 220 वोल्ट इनपुट होता है एसी। एसी के बाद क्या होता है, वो रेक्टिफायर पे जाता है। रेक्टिफायर आपके चार डायोड के श्रृंखला को बोलते हैं, या फिर एक रेक्टिफायर भी आता है बना हुआ, ज़्यादातर चार डायोड मिलती है I N four double zero seven number की। तो रेक्टिफायर पे आपका जैसे ही 220 वोल्ट जाएगी तो उसको डीसी बनाएगा। डीसी बनाने के बाद वो जाएगा capacitor पे। Capacitor भले वो आपका चार्जर का हो या फिर कोई भी हो, इलेक्ट्रोलाइट capacitor पे जाता है डीसी होने के बाद, जिसमें प्लस और माइनस, सॉरी माइनस और प्लस होता है। माइनस इसको बोलते हैं और प्लस लेग इस तरफ होती है। तो प्लस माइनस में जाने के बाद वो फिल्टर हो जाती है। डीसी तो आपका डायोड बनाता ही है, उसके बाद फिल्टर होने के लिए capacitor पे आती है। capacitor फिल्टर करने के साथ साथ उसके लोड को मेंटेन करता है। उसके अंदर कुछ वोल्टेज स्टोर रह जाती है जो उसकी आपूर्ति, यानी कि जो आपूर्ति वोल्टेज कर रही होती है, कहीं पर अगर आपकी एसी में जो है फ्लैक्चुएट कब जब होती है तो उसकी आपूर्ति को ये पूरा करता है। यानी कि सर्किट में कहीं पे वोल्टेज कम होगी तो capacitor अपने अंदर के जो वोल्टेज स्टोर की होगी उसकी आपूर्ति को करता रहेगा। capacitor के बारे में डिटेल वीडियो पहले बना चुका हूँ, उसको देखने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पूरा करने के बाद। अब यहाँ पर ये तो बता दिया capacitor यहाँ पर लगा रहता है। अब यहाँ पर कौन सी वैल्यू का लगेगा ये आपने जानना जरूरी है। अगर आपके रेक्टिफायर के जस्ट बाद में लगा हो, ध्यान से देखिए, रेक्टिफायर के जस्ट बाद में लगा हो तो आपका कितने वोल्ट का लगेगा आपको ध्यान रखना है। देखिए 220 वोल्ट इनपुट हुई, आपके रेक्टिफायर पे रेक्टिफाई हुई, उसके बाद रेक्टिफाई होने के बाद थोड़ा सा वो कम हो जाती है, लगभग 220 वोल्ट जा रही है तो आपका 180 से लेके एक सौ पचानवे छियानवे तक वो हो जाती है। उसके बाद capacitor अगर आपके सर्किट पर लगा है तो वहाँ पर वो 300 से 350 तक दिखाएगा वोल्टेज। अगर बिना रेक्टिफायर के चेक करेंगे तो लगभग 180 से 200 तक के वहाँ पर वो दिखाएगा, यानी कि 220 से भी कम दिखाएगा। बस capacitor लगने के बाद वहाँ की वोल्टेज बढ़ जाती है। तो इसका मतलब यहाँ पर रेक्टिफाई होकर जब आपको 190 या 200 मिला तो आपने यहाँ पर कितने वैल्यू का लगाना है, लगभग अगर आपके मेन रेक्टिफायर का capacitor है तो लगभग आप लगाएंगे 400 से लेके 500 वोल्ट का capacitor, यानी कि 350 भी चल जाता है। लेकिन होता क्या है ना, कभी-कभी अचानक से वोल्टेज बढ़ेगी और अचानक से 350 होगी तो वो capacitor वहाँ पे फट जाएगा। इसलिए 350 वोल्ट का नहीं लग, लगाया जाता है या फिर 250 वोल्ट का नहीं लगाया जाता है। लगाने के लिए तो 250 वोल्ट का भी आप लगा सकते हैं, लेकिन उसके फटने के चांसेस 100 में से 90% होते हैं, क्योंकि आपके घर में जो 220 वोल्ट आ रही है अचानक से बढ़ के वो 250 पहुंच गई, कब पहुंची पता नहीं चलेगा, capacitor तुरंत फट जाएगा। इसीलिए यहाँ पर उससे भी दुगने वैल्यू का capacitor लगाया जाता है, यानी कि ब्रिज रेक्टिफायर पे जो भी capacitor आपको लगा हुआ मिलेगा वो 400 वोल्ट, 450 वोल्ट, 500 वोल्ट ऐसे ही मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो उतनी वोल्टेज को सहन कर सकता है। अचानक से आपके घर में 220 वोल्ट आ रही है, अचानक से वो 500 वोल्ट होगी तो एक पल के लिए अगर 500 वोल्ट का capacitor है तो उसको सहन वो कर लेगा, बाकी कम वैल्यू का रहेगा तो सहन नहीं कर पाएगा। इसलिए बढ़ा के वहाँ पर capacitor की वैल्यू डाली जाती है। हाँ, यहाँ पर आप 1000 वोल्ट का भी डालें तो उसको भी सहन कर लेगा, लेकिन 1000 वोल्ट का नहीं डाला जाता है, मैक्सिमम 400 से 500 वोल्ट का डाला जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर आपके सर्किट में जब भी वोल्टेज ज़्यादा है वो capacitor फट जाए और वहाँ पर फ्यूज उड़ जाए और आपके आईसी वगैरह प्रोटेक्ट है, इसलिए मैक्सिमम 400 से 500 तक का ही डाला जाता है। ये तो मैंने आपको बता दिया रेक्टिफायर की बात, फिर भी आपको मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि आपको रेक्टिफायर पे कितने वोल्ट का डालना चाहिए। यहाँ पर बिल्कुल प्रैक्टिकली मैं दिखाऊंगा। इस capacitor को मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए ये capacitor फट चुका है, ठीक है, अभी इसके, अभी आपको वोल्टेज कैपेसिटर लगाने के बाद भी चेक करूँगा, उससे पहले भी चेक करवाऊंगा। पहले मैं इस कैपेसिटर को निकाल लेता हूँ। इस तरीके से मैं कैपेसिटर को बाहर निकाल लेता हूँ। कैपेसिटर फटने के दो चांस होते हैं, एक आपकी आईसी में शॉर्टिंग हो और दूसरा आपकी वोल्टेज ज़्यादा आ जाए। तो मान लिया जाए आपकी ये कैपेसिटर फट चुका है, सर्किट में अब हमारा कैपेसिटर नहीं लगा हुआ है, तो हम बिल्कुल कंफ्यूज हो जाएंगे यार अब हम किस वैल्यू का कैपेसिटर लगाएं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, इस मल्टीमीटर को स्किप करता हूँ, इसको दिखाता हूँ क्योंकि ये चीज़, ये मल्टीमीटर बहुत लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, सबसे पहले बजर की रेंज पे हमने यहाँ पर चेक करना है। ध्यान रहे अभी हमने इसको पावर नहीं दिया है। ठीक है, टोटली आपको एक एक चीज़ बताता हूँ, तो ये भी चीज़ बता रहा हूँ, इसमें अभी पावर नहीं दिया है। बजर की रेंज पे इस कैपेसिटर के पॉइंट्स पे हम चेक करेंगे कोई शॉर्टिंग तो नहीं है। कैपेसिटर फटने पर आईसी शॉर्ट होने के चांसेस भी रहते हैं, इसलिए एक बार ज़रूर आप एक बार चेक कर लीजिए अपने कंफर्मेशन के लिए कि यहाँ पर कोई शॉर्टिंग तो नहीं है। शॉर्टिंग आने पर इस तरीके से आपको बीप सुनाई देगी और वहाँ पर बहुत जीरो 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 करीब आपको एक दो तीन चार जीरो जीरो ऐसे लिखेगा। ठीक है, यानी कि जीरो जीरो रेजिस्टेंस वो दिखाएगा इस तरीके से शॉर्टिंग आने पर। हाफ शॉर्टिंग पे आपको लगभग आपकी रेजिस्टेंस वैल्यू सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ ऐसे दिखा सकता है, दिखा सकता है। ठीक है, लेकिन कम अगर वहाँ पर वो डिजिट दिखाता है तो समझ लीजिए आपका फुल शॉर्ट वहाँ पर है। तो कैपेसिटर फट चुका है इस सर्किट का एग्जाम्पल के लिए। अब इसके पॉइंट्स पे हम चेक करेंगे, इस तरीके से चेक करेंगे। अभी पावर नहीं दिया, ये भी आपको दोबारा बता रहा हूँ। काफ़ी लोग बोलते हैं सर आप कोई चीज़ को चार चार पाँच पाँच बार रिपीट करते हो। भैया रिपीट करूँगा, बिल्कुल करूँगा, क्योंकि मैं यहाँ पर सिखाने के लिए आया हूँ और उन लोगों को सिखाने के लिए आया हूँ जो यहाँ पर सच्चे दिल से सीखना चाहते हैं और बिल्कुल सीखने की इच्छा रखते हैं। पहले से अगर जो सीखे हुए हैं उनके लिए मैं ज़्यादातर वीडियोस नहीं बनाता हूँ। अगर आपको लग रहा है कि इस वीडियो से बोरिंग है तो आप बिल्कुल छोड़ सकते हैं, मैं उन्हीं के लिए बनाता हूँ, मैं दोबारा से कह रहा हूँ। ठीक है, तो इस पॉइंट पे मैं वोल्टेज सॉरी इस पॉइंट पे मैं चेक करूँगा शॉर्टिंग तो नहीं है। इस पॉइंट पे शॉर्टिंग नहीं है। देखिए ज़्यादा रेजिस्टेंस दिखा रहा है, इसका मतलब शॉर्टिंग नहीं। शॉर्टिंग आने पर ज़्यादातर आपको इस तरीके से बीप सुनाई दे सकती है, याद रखिएगा। तो उल्टा सुल्टा दोनों तरीके से हम चेक कर लेंगे, पॉजिटिव नेगेटिव को चेंज करके। तो यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं है, कंफर्म हम हो चुके हैं। अब यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं है तो अब capacitor value क्या रहेगी, यहाँ पर कैपेसिटर कौन सी वैल्यू का लगाएं, कैपेसिटर की वैल्यू तो फट चुकी है। उससे पहले आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, अगर शॉर्टिंग आए तो आपको दो चीज़ें चेक करनी है। पहली चीज़, आईसी को तो आप चेक कर नहीं सकते हैं, आईसी को सिर्फ चेंज करना होगा, लेकिन आप इन डायोड्स को चेंज चेक कर सकते हैं। डायोड पर, किसी डायोड पर अगर शॉर्टिंग आ रही हो तो उसे आप चेंज कर सकते हैं, क्योंकि आपके कैपेसिटर की पॉइंट्स पर शॉर्टिंग आने का मतलब है कि या तो आपकी डायोड ख़राब है या तो आपकी आईसी ख़राब है। याद रखिएगा, या डायोड या फिर आईसी, इन दोनों कैपेसिटर के ख़राब होने के चांस थोड़ा कम रहते हैं, आईसी या डायोड के चांस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि ये चीज़ें आपकी पहले लगी होती हैं। चलिए एक बार मैं आपको एक चीज़ आपको बता दूं, इन डायोड्स में से अगर कोई डायोड, अगर दो डायोड अगर शॉर्ट हो जाती है ना, तो उसकी वजह से भी कैपेसिटर फट जाता है, क्योंकि डायरेक्ट एसी आ जाती है कैपेसिटर पर, याद रखिएगा। तो डायोड इस तरीके से चेक करी जाती है, एक तरफ से आप ऐसे चेक करेंगे, एक तरफ से वैल्यू कुछ भी नहीं दिखाएगा और एक तरफ से वहाँ पर वैल्यू दिखा सकता है आपको, डायोड दिखा सकता है नहीं बल्कि दिखाएगा इस तरीके से। तो एक तरफ से वैल्यू दिखाना चाहिए, चारों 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 डायोड इस तरीके से आपने चेक करना है। किसी डायोड में अगर आपको इस तरीके से बीप सुनाई दे रही है तो उस डायोड को निकाल के चेक कीजिए, अगर बीप आ रही है, शॉर्टिंग है, तो दूसरा डायोड वहाँ पर रिप्लेस कर लीजिए। ये चीज़ आपको बता दी, शॉर्टिंग आ रही है तो आपने करना क्या है, या तो डायोड या फिर आईसी। अब यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं आ रही, सब कुछ बिल्कुल मामला फिट है, तो यहाँ पर किस वैल्यू का कैपेसिटर लगाऊं, ये बड़ा कन्फ्यूजन वाली बात है। चलिए इसको हम सप्लाई दे देते हैं और यहाँ पर हम बिल्कुल ऑन कंडीशन में इसमें वोल्टेज को चेक करेंगे। इस सप्लाई को मैं ऑन कर चुका हूँ। अब आपको बता दूं, यहाँ पर यानी कि कैपेसिटर का जो पॉइंट है, दो पॉइंट, वहाँ पर डीसी वोल्टेज हमें चेक करनी है। एसी वोल्टेज नहीं आती कैपेसिटर पर, हमेशा डीसी वोल्टेज हमें चेक करनी है, जो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर होते हैं इस तरीके के, और ज़्यादातर फटते यही हैं सर्किट में। तो एसी वोल्टेज नहीं बल्कि हमें डीसी वोल्टेज चेक करनी है। इसको हम डीसी में सेट करेंगे, 200 नहीं बल्कि 1000 वोल्ट पे हम सेट करेंगे। अब हम चेक करते हैं, चलिए अब यहाँ पर कितनी वोल्टेज दिखा रहा है वो हमें कंफर्म हो जाएगा। तो यहाँ पर एक मिनट सही से इसे लगा लूँ भाई, अभी ऑन डीसी है, करंट भी लग सकता है, इसलिए थोड़ा सा संभल के करना है। एक मिनट, तो यहाँ पर कितना वोल्ट दिखा रहा है, एक मिनट देखिए, यहाँ पर बिल्कुल up down up down up down हो रहा है ना, एक एक्यूरेट वोल्टेज नहीं दिखा रहा है। भाई आपकी एसी से अभी डीसी हुई है, प्योर नहीं हुई है, तो वहाँ पर वो ऐसा ही दिखाएगा। लेकिन आपने एक पल के लिए उसे देखना है कि मैक्सिमम कितना वोल्ट जा रहा है। एक मिनट, इस हम फिर से हम चेक करेंगे मैक्सिमम कितना जा रहा है, इस पे पॉइंट में दिखा रहा है, इसमें हम चेक करेंगे मैक्सिमम कितना वोल्ट जा रहा है, एक्यूरेट हम देखना चाहेंगे। मैक्सिमम 300, देखिए पहला वाला डिजिट देखिए, या तो आपको किसी मल्टीमीटर में एक एक्यूरेट वोल्टेज दिखा देगा या फिर आपको अप डाउन अप डाउन दिखा सकता है। देखिए मैक्सिमम आपने एक पल के लिए ध्यान रखना है कि कितना जा रहा है। देखिए फर्स्ट डिजिट देखिए आपका 200 या फिर 300 तक जाएगा, देखिए 250 300 तक भी जा सकता है, कभी कभी 400 भी चला जा रहा है। अब हम इस मल्टीमीटर की जगह हम दूसरे मल्टीमीटर का यूज करेंगे, तो उसमें कितना दिखा रहा है एक कंफर्मेशन के लिए। वैसे तो रेक्टिफायर में आपको बता दिया कि कितने वोल्ट का कैपेसिटर लगना है, लेकिन फिर भी इसमें हम चेक करेंगे। इस मल्टीमीटर को चलाना नहीं आता है तो इसका भी वीडियो मैं बना चुका हूँ, उसको भी आप देख सकते हैं। अब इसमें चेक करेंगे कितना वोल्ट लगभग दिखा रहा है उस। चलिए अब हम चेक करते हैं।
तो यहाँ पर शायद से आपको दिख रहा होगा एक सौ छियानवे, जैसे कि मैंने आपको बताया था बिना capacitor के वहाँ पर 180 से 200 तक दिखा सकता है। देखिए कितना दिखा रहा है, एक सौ छियानवे वोल्ट दिखा रहा है डीसी में। अब यहाँ पर एक सौ छियानवे वोल्ट दिखा रहा है तो एक अंदाजे के आधार पर एक सौ छियानवे दिखा रहा है तो आपको कितना capacitor वहाँ पर, कितने वोल्ट का capacitor लगाना चाहिए, वहाँ पर आपको लगाना चाहिए एक सौ छियानवे वोल्ट से ज़्यादा वोल्ट का capacitor, यानी कि वहाँ पर आपको लगाना चाहिए भाई ब्रिज रेक्टिफायर के बाद वाला capacitor है, आपको मैंने पहले एग्जांपल दे दिया कि वोल्टेज कभी बढ़ भी सकती है, तो इसीलिए वहाँ पर आपको लगाना पड़ेगा लगभग आपको साढ़े तीन सौ से चार सौ, पाँच सौ वोल्ट का। आप जितना चाहें मर्जी ऊपर बढ़ा के लगा सकते हैं, लेकिन एक, एक अंदाजन वहाँ पर एक सौ छियानवे वोल्ट आ रही है तो आप सौ डेढ़ सौ वोल्ट बढ़ाकर ही वहाँ पर लगा लीजिए, यानी कि एक सौ छियानवे मतलब दो सौ वोल्ट मान के चलिए, सिर्फ चार वोल्ट का अंतर है, तो दो सौ वोल्ट आप वहाँ पर आ रही है तो सौ डेढ़ सौ दो सौ वोल्ट आप बढ़ा के लगा लीजिए, यानी कि वहाँ पर आप साढ़े तीन सौ से लेके पाँच सौ वोल्ट का capacitor डाल सकते हैं बेझिझक से ब्रिज रेक्टिफायर वाले पॉइंट पे। यानी कि किसी भी capacitor के पॉइंट पे आपको जितना वोल्ट आ रही है उससे बढ़ाकर ही आप वोल्टेज के capacitor लगा सकते हैं। चलिए इसको मैं पहले इस capacitor को लगा लेता हूँ। अब बात करते हैं हम डीसी वाले capacitor की, यानी कि जो smps में जो आउटपुट में वोल्टेज मिलती है वहाँ पर कितने वैल्यू का capacitor लगना है। देखिए मैंने कोशिश की है समझाने की, अब पता नहीं आप लोग समझ पाए कि नहीं, समझ पाए होंगे तो कमेंट करके बता देना, नहीं समझ पाएंगे तो भी बता देना, क्योंकि हो सकता है कि काफ़ी सारे लोग अभी बिगिनर्स हों और समझ में बहुत लोगों के नहीं आता है। मैं जानता हूँ, मैं भी इस दौर से गुजर चुका हूँ, तो मैं भी इन चीज़ों को जानता हूँ। हाँ, कुछ लोगों के समझ में आ गया होगा, जिनके समझ में आया हो तो लाइक मार देना, नहीं भी आया तो भी लाइक मार देना, क्योंकि भाई मेहनत तो आप ही के लिए कर रहा हूँ यार। वीडियो बनाने का मकसद मेरा होता है किसी को अच्छी तरीके से सिखाना, वरना तो वीडियो एक मिनट में बन जाती है या एक मिनट में वीडियो बन जाती है। हाँ, एक चीज़ और बताना भूल गया, capacitor लगाने से पहले capacitor का नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट कहाँ पर करना है। वैसे तो आपने ऐसे ही चेक करके पता लगा लिया होगा कैसे मल्टीमीटर से, फिर भी आपको बता देता हूँ। जो capacitor का नेगेटिव रहता है, यानी कि ये वाला, ये डिज़ाइन वाला जो एरिया है ना, इस पर नेगेटिव रखना है और खाली वाले एरिया में capacitor का पॉजिटिव पॉइंट रखना है। ठीक है, डिज़ाइन वाले पे नेगेटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, समझ गए आप। तो यहाँ पर capacitor का आपको भी डिटेल से बता दिया है। अब बात करते हैं इसके आउटपुट में लगने वाले capacitor, यानी कि जितने भी ये capacitor हैं वहाँ पर कितने वोल्ट का capacitor लगेगा। अब यहाँ पर इन कैपेसिटर्स को मैं निकालता हूँ, उसके बाद उसकी वोल्टेज को चेक करके वहाँ पर बताऊँगा। चलिए मैं एक दो capacitor को यहाँ पर निकाल लेता हूँ। एक तो इस capacitor को यहाँ पर निकालूंगा और एक इस capacitor को यहाँ पे निकाल लूँगा, और वहाँ पर पॉइंट्स पे हम वोल्टेज चेक करेंगे, उसके बाद हम capacitor को लगा लेंगे। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर इन दोनों पॉइंट से मैंने capacitor निकाल लिया है। अब यहाँ पर capacitor की वोल्टेज को चेक करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर लाइन दे देता हूँ और इस capacitor पे वोल्टेज अब चेक करवा देता हूँ। पहले तो कितना दिखा रहा था, एक सौ छियानवे सतानवे दिखा रहा था, लेकिन अब बढ़ के दिखा रहा होगा क्योंकि यहाँ पर हमारी वोल्टेज स्टोर होना स्टार्ट हो गई है। चलिए अब यहाँ पर ज़्यादा वोल्टेज दिखाएगा capacitor वाले पॉइंट पे, क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज स्टोर होती है। देखिए कितना दिखा रहा है, दो सौ अट्ठासी नवासी दिखा रहा है, क्योंकि यहाँ पर स्टोर होना प्रारंभ हो चुकी है। तो यहाँ पर capacitor का काम स्टोर करने का और फिल्टर करने का है। अब जो दो capacitor हमने आउटपुट से निकाले हुए थे वहाँ पर कितना वोल्ट दिखा रहा है एक बार मैं आपको दिखा देना चाहूँगा। अब यहाँ पर देखिए इस पॉइंट पर हम वोल्टेज चेक करेंगे। इसको हमने 20 पे सेट कर लिया है। चलिए पहले 200 पे आप कर सकते हैं, अगर नहीं दिखा रहा वैल्यू तो घटा के 20 पे आप कर सकते हैं। पहले हम चलिए 20 पे सेट कर लेते हैं, आउटपुट का है कमी दिखाएगा, वैसे 200 पे भी कर सकते हैं, आपकी इच्छा है। अब इन दोनों पॉइंट्स पे हम चेक करते हैं, capacitor के पॉइंट पर प्लस और माइनस पे। तो यहाँ पर बहुत कम वोल्टेज दिखा रहा है, zero point thirty one thirty के समथिंग दिखा रहा है, मतलब ज़ीरो के बाद थर्टी वन थर्टी वन दिखा रहा है, ठीक है, मतलब ज़ीरो वोल्ट यहाँ पर दिखा रहा है। इसका मतलब यहाँ पर कुछ भी वोल्ट नहीं आ रही है। अब हम कंफ्यूज हो जाएंगे यार, हम किस वैल्यू का capacitor यहाँ पर लगाएं। सिंपल सी बात है, सबसे पहले एक capacitor ले लीजिए जो मैक्सिमम वोल्ट का हो। जैसे कि मैं यहाँ पर लूँगा, मेरे पास बहुत आ, सारे capacitor हैं, मैक्सिमम यहाँ पर लूँगा मैं, चलिए 400 वोल्ट का capacitor लगा के देख लेता हूँ। 400 वोल्ट के capacitor से यहाँ पर हम देखेंगे कि कुछ समय यहाँ पर वोल्टेज दिखा रहा है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्ट हम हमें पता नहीं कितने वोल्ट का capacitor लगना है और यहाँ पर वोल्टेज भी आउटपुट में नहीं लिखी है कितने वोल्ट का यहाँ पर आउटपुट हो रहा है। तो फिर हमें मैक्सिमम वोल्ट का capacitor लेना है। वैसे smps सर्किट है, कम ही वोल्ट ये आउटपुट करेगा, ये भी आपको नहीं पता है, ठीक है। फिर आपने 400 वोल्ट के समथिंग का capacitor ले लेना है, तो वहाँ पर उसके प्लस माइनस में इसके capacitor के प्लस माइनस को मैं ऐड कर लूँगा, फिर वहाँ पर वोल्टेज को चेक करूँगा। देखिए capacitor कहीं पे सर्किट में नहीं होता है तो वहाँ पर वो एक्यूरेट नहीं दिखा पाएगा, क्योंकि भाई वोल्टेज स्टोर होगी ही नहीं तो वो बिल्कुल एक्यूरेट नहीं दिखा पाएगा। इसीलिए मैं यहाँ पर एक मैक्सिमम वोल्ट का capacitor लगा रहा हूँ। उसके बाद उस पॉइंट की वोल्टेज हम चेक करेंगे। अब इसके प्लस माइनस को देख लेता हूँ मैं, माइनस के लिए ये है और प्लस के लिए ये है, गलती नहीं लगाना वरना capacitor फट जाएगा। चलिए प्लस माइनस को यहाँ पर कनेक्ट करके मैं लगा लेता हूँ। अभी 400 वोल्ट का capacitor लगा रहा हूँ क्योंकि मुझे पता नहीं कि यहाँ पर कितने वोल्ट का लगना है, और मिनिमम वोल्ट का capacitor लगाने में थोड़ा सा रिस्क होगा, वो फट सकता है। चलिए capacitor मैंने लगा लिया है। अब यहाँ पर वोल्टेज को मैं चेक करूँगा कितना वोल्ट अब आ रही है।
देखिए आने लगी ना एक्यूरेट वोल्ट। ये अब प्लस माइनस करके देख लेते हैं। अब कितना आ रही है, 5 वोल्ट यहाँ पर मिल रही है। इसका मतलब ये है कि इस जगह पर 5 वोल्ट आ रही है, फ्लैक्चुएट भी नहीं हो रही, बिल्कुल एक्यूरेट दिखा रही है। तो आप यहाँ पर 5 वोल्ट का पॉइंट है, तो इसका मतलब यहाँ पर आपने लगभग कैपेसिटर लगाना होगा 10 वोल्ट, 16 वोल्ट, 25 वोल्ट, 50 वोल्ट, 400 वोल्ट का भी लगा सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। लेकिन आपने मिनिमम 5 वोल्ट से कम का कैपेसिटर नहीं लगाना है और 6 वोल्ट का भी नहीं लगाना है, आप लगाइए 10 से ऊपर का। अब यहाँ से जो मैंने कैपेसिटर निकाला था वो कौन सा था आपको मैं दिखाना चाहूँगा। यहाँ से मैंने निकाला था लग यहाँ पर से दो कैपेसिटर निकाले थे, ये है 10 वोल्ट का। यहाँ से मैंने 10 वोल्ट का कैपेसिटर निकाला था। अब चेक कर लिया ना, अगर मैं यहाँ पर 400 वोल्ट का कैपेसिटर ना लगा के अगर 6 वोल्ट का लगाता या फिर उससे भी कम का लगाता तो वो फट सकता था। हमें पता नहीं था कि उस पर कौन सी वोल्टेज का कैपेसिटर लगना है, इसलिए आप मैक्सिमम वोल्टेज का कैपेसिटर वहाँ पर लगा के एक्यूरेट वोल्टेज चेक करेंगे। अब ये मत सोचिएगा कि वहाँ पर आपका 400 वोल्ट का मैं कैपेसिटर लगा दूँ तो 400 वोल्ट ही शो करेगा, नहीं दोस्तों, उस जगह पर अगर आपकी 5 वोल्ट आ रही है तो वो कैपेसिटर अगर 400 वोल्ट का मैं लगा रहा हूँ तो उतनी ही वोल्ट स्टोर करेगा जितना उस सर्किट पर उस जगह पर मिलती है। इसीलिए आप सबसे पहले मैक्सिमम वोल्ट का कैपेसिटर लगा के वहाँ की वोल्टेज चेक कीजिए। उसके बाद कंफर्म होने के बाद आप वहाँ पर मन मर्जी का, यानी कि जो मैंने आपको बताया 5 वोल्ट मिल रही है तो 10 वोल्ट, 16 वोल्ट, 25 वोल्ट इस टाइप से कैपेसिटर लगा सकते हैं। माइक्रोफैरेड की बात करूँ तो जैसे यहाँ पर आप 10 वोल्ट के एम्पियर पे डिपेंड करता है। अगर आपका ये सर्किट ज़्यादा लोड को चला रहा है तो वहाँ पर आपने फिर लगभग हज़ार माइक्रोफैरेड, दो हज़ार माइक्रोफैरेड, तीन हज़ार माइक्रोफैरेड का लगाना। अगर वो सर्किट किसी कम लोड वाली चीज़ को चला रहा है तो वहाँ पर आपने ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ माइक्रोफैरेड का लगाना है। पहले आप वहाँ पर कम माइक्रोफैरेड का लगा के देखिए, नहीं चल रहा है, वो लोड उठा नहीं पा रहा है तो आप माइक्रोफैरेड को बढ़ा सकते हैं। वैसे यहाँ पर ये कैपेसिटर लगा था 10 वोल्ट हज़ार माइक्रोफैरेड का यहाँ पर लगा हुआ था, इसके मतलब यहाँ पर ये ज़्यादा लोड को उठाने के लिए लगाया गया है। ठीक है भाई, अगर तरीका पसंद आ रहा हो तो लाइक कर ही देना। अब दूसरे पॉइंट पे कैपेसिटर हम चेक करेंगे कि कितने वोल्ट का लगना चाहिए। दो, दूसरा पॉइंट ये था हमारा, पहले उस पॉइंट की मैं वोल्टेज को चेक कर लेता हूँ, बिना कैपेसिटर के वोल्टेज को चेक करूँगा। ठीक है, वहाँ पर कितना वोल्ट आ रही है, एक वोल्ट मात्र मिल रही है, एक वोल्ट वहाँ पर मिल रही है। तो अभी भी मैं संतुष्ट नहीं हूँ कि यहाँ पर कितने वोल्ट का कैपेसिटर लगना है। अब हम वही कैपेसिटर को उठाकर वहाँ पर लगा लेंगे, उस पर लगा लेते हैं। पहले आपने 400 वोल्ट का कैपेसिटर लगाना है, याद रखिएगा, ठीक है। ये यही 400 वोल्ट का कैपेसिटर आपको यकीन नहीं हो रहा होगा ना, 400 वोल्ट का है, ये देखिए यह है 400 वोल्ट का, चार माइक्रोफेरेड का, याद रखिएगा। तो यहाँ पर अब इस पॉइंट पे लगा के देखूंगा उस वोल्टेज के capacitor को, वहाँ पर कितना वोल्टेज शो कर रहा है। बिना capacitor के वोल्टेज शो नहीं कर रहा। एक बार फिर भी मैं यहाँ पर वोल्टेज देखना चाहूँगा बिना capacitor के कितना दिखा रहा है। एक वोल्ट, चार वोल्ट, तीन वोल्ट ऐसे भटक रही है वोल्टेज, एक एक्यूरेट नहीं आ रही है क्योंकि स्टोर ही नहीं हो पा रहा है, बिना capacitor के स्टोर ही नहीं होगा। चलिए देखते हैं। यहाँ पर नेगेटिव पॉजिटिव पहले कंफर्म कर लेता हूँ। ये है नेगेटिव का, ये है पॉजिटिव का, यानी कि ये नेगेटिव की लेग है। तो अब capacitor को नेगेटिव पॉजिटिव देख के वहाँ पर मैं सोल्डरिंग कर लेता हूँ। अभी सर्किट ऑन है, मैंने ऑफ नहीं किया। इस सेक्शन में करंट नहीं लगता है। ये सेक्शन आपका आउटपुट का या फिर डीसी का सेक्शन होता है, बहुत कम वोल्टेज इस सेक्शन पे बनती है। ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन आप <laughs> ऐसे डायरेक्ट हाथ में डालिएगा बिना किसी जानकारी के। लेकिन आप रिपेयरिंग ऑफ तरीके से कर सकते हैं, यानी कि सर्किट को ऑफ करके कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैंने capacitor को लगा लिया। एक बार सही से मैं capacitor को सोल्डरिंग कर लेता हूँ। अब यहाँ पर हम वोल्टेज को चेक करेंगे कि यहाँ पर कितनी वोल्टेज अभी बन रही है। याद रखिए, फिर बता रहा हूँ, आपने मैक्सिमम वोल्ट का capacitor वहाँ पे लगाना है, तब जाके आप वहाँ पर वोल्टेज को चेक कर पाएंगे। कम वोल्ट का लगाएंगे तो फटने के चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि हो सकता है उस जगह पे ज़्यादा वोल्ट बन रही हो। 400 से ज़्यादा तो बनेगी नहीं, फिर भी इसलिए हमने कंफर्मेशन करके 400 वोल्ट का capacitor लगा लिया है। इसलिए हमें हमेशा अपने पास 400 वोल्ट का, 500 वोल्ट का capacitor रखे रहना। यहाँ पर इसका मतलब 20 वोल्ट से ज़्यादा बन रही है, इसलिए एक यहाँ पर दिखा दिया। चलिए 200 पे सेट करते हैं, देखें कितना वोल्ट यहाँ पर बन रही है। यहाँ पर बनी एक्यूरेट 25 वोल्ट। इसका मतलब यहाँ पर 25 वोल्ट से ऊपर का आप capacitor लगा सकते हैं, यानी कि 50 वोल्ट, 60 वोल्ट का capacitor लगा सकते हैं। देखिए बताया नहीं बताया, आपको तरीके से बता रहा हूँ, ये नहीं कि आपको दूसरे वे में या फिर भटकाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि आपको जो चीज़ पसंद आएगी, जो चीज़ आप सीख पाएंगे, वही चीज़ का मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रहा हूँ। और मुझे यकीन है आपने ऐसी वीडियो कभी ज़िंदगी में नहीं देखी होगी। अब आपकी इच्छा है आप चैनल को सब्सक्राइब करें या फिर वीडियो को लाइक करें या फिर डिसलाइक करें, वो आपकी मर्ज़ी है। मेरा काम सिखाने का है और सिखाता रहूँगा ज़िंदगी भर। चलिए, कभी कभी ऐसी कमेंट यार मिलती है अपने को, सर आपकी सिखाने का तरीका बहुत अच्छा है, आपकी वजह से हमारी रोजी रोटी चल रही है, कभी काम सिखाना मत छोड़ना। दोस्तों मैं आपको सिखाना कभी नहीं छोड़ सकता हूँ। एक छोटे से डिसलाइक की वजह से या फिर गलत कमेंट की वजह से अगर मैं ऐसे डिमोटिवेट हो जाऊँगा तो फिर ऐसे काम नहीं चलेगा, क्योंकि मैं आप लोगों को सिखाता हूँ तो वही चीज़ें मुझे भी मोटिवेट करती हैं। भाई मेरी वजह से किसी को अगर सीखने को मिल रहा है तो मैं सिखाना कभी नहीं छोड़ूंगा, लेकिन आप वादा कीजिए कि आप बुरे वक्त में कभी मेरा साथ नहीं छोड़ेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर 25 वोल्ट दिखा रहा था, तो जो capacitor यहाँ से निकाला था वो आप देखिए यहाँ पर कितने वोल्ट का लगा है। देखिए 25 वोल्ट का लगा है, 220 माइक्रोफैराड। इसका मतलब ज़्यादा एम्पियर के लिए यहाँ पर ये 25 वोल्ट नहीं इस्तेमाल हुई है। इसका मतलब 220 माइक्रोफैराड का मतलब ये है कि लगभग वही 500 मिली एम्पियर, 200-300 मिली एम्पियर यहाँ पर बन रहा होगा। जहाँ पर कम मिली एम्पियर बन रहा हो, जहाँ पर कम लोड के लिए वोल्टेज वहाँ पर जा रही हो तो वहाँ पर जैसे ही लोड पड़ता है तो वोल्टेज ऑटोमेटिक डाउन हो जाती है। ये बात याद रखिए, यहाँ पर 25 वोल्ट का लगा रखा, कोई गलत काम नहीं किया है। वैसे आप बढ़ा के 50 या फिर 100 150 का भी लगा सकते हैं। मैंने 400 का लगाया है, फिर भी कोई दिक्कत नहीं हो रही। ये पूरा मेथड मैंने आपको बता दिया है। अब 25 वोल्ट का कैपेसिटर यहाँ पे लगा लूँगा और यहाँ पर 10 वोल्ट का लगा लूँगा। बाकी आप लोग सीख गए हैं। और भी इसके अदर सीरीज़ आप चाहते हैं कि मैं रेजिस्टेंस का भी बताऊं या फिर और भी डायोड का भी बताऊं तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching my video and जितनी भी कन्फ्यूजन है इस वीडियो को मैंने क्लियर कर दी है। अब भी कोई कन्फ्यूजन है तो बिल्कुल आप कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी इन कैपेसिटर को मैं यहाँ पर लगा लूँगा, वो भी दिखाना चाहूँगा। तो वीडियो बहुत लंबी है, वैसे भी मैंने इतनी गप मार दी, वीडियो तो लंबी हो ही गई है, फिर भी आपने कुछ ना कुछ तो सीखा ही होगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।